आप सभी को मेरा तरफ से रॉल के लिए जुहार तो दोस्तों आप लोग को एक good news देना था good news बोलने से यह मत समझेगा कि बच्चा होने वाला है क्योंकि आभी तक मेरा साधी नहीं हुआ है बस आप लोग को यह information देना था कि हम लोग का channel monetize होने वाला था पहले वाला वीडियो में आप लोग देखे थे तो अभी यह mail चेक करिए बस तो आप लोग यह mail चेक करिए और पढ़िए आप लोग कि इस mail में क्या लिखा हुआ है तो आप लोग को बता दे दोस्तों कि हम लोग का channel monetize हो चुका है तो आप लोग को दोस्तों बारी बारी से हम बता रहे हैं कि आप लोग अगर YouTube channel खोले हो तो क्या क्या करना पड़ेगा तो पहले 1K subscriber complete करना पड़ेगा साथ ही साथ में दोस्तों monetize के लिए और monetize हो भी गया आप लोग देख सकते हो mail में साथी साथ में दोस्तों अभी हम लोग का और एक काम करना है जब हम लोग का channel में दोस्तों 10$ बन जाएगा तब हम लोग फिर से apply करने वाले हैं जहां से हम लोग का Google pin आएगा तो दोस्तों Google pin आने के लिए दोस्तों 10$ होना जरूरी है तो आभी हम लोग वेट करते हैं 10$ कब होगा हम लोग apply करेंगे तो दोस्तों आगे और भी ऐसे बाते हम बताएंगे जो आप लोग को YouTube channel में काम आएगा और आपका YouTube channel है और आप लोग भी दोस्तों monetize करवाना चाहते हो channel को तो आप लोग इस video को पूरा द देखें तो दोस्तों काफी खुशी का बात होता है जब channel monetize हो जता है तो आप लोग भी मेनत करते जीये आज नहीं तो कल आप लोग में चैनल monetize हो जाएगा तो आप लोग दोस्तों प्रोसेसर जाना चाहते होaltë हो monotize का तो हम लोग का चैनल को subscribe करके bell icon को दबाते हैं यू आगला वीडियो हम लोग आएगा जब हम लोग का चेनल में 10 डॉलर बन जाएगा अगर 10 डॉलर बनने का बाद में दोस्तों हम लोग को गूगल पीन के लिए अपलाई करने के लिए अप्सन दिखाएगा और हम लोग अपलाई भी करेंगे गाओं का लड़का मेहनत करने का बाद में अभी यूटूब से उसको पैसा आने वाला है तो खुसी का बाद है तो जब आप मेहनत करते हो और आपको पैसा मिलता है न तो बहुत ही जदा खुसी लगता है और हमको भी खुशी मैसस हो रहा है अभी बट अभी और भी कुछ-कुछ प्रोसेस है जो हम लोगों करना है बाकि आगे का वीडियो में हम बताएंगे कि आगे हम लोग क्या प्रोसेस करने वाले हैं तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को दबा के ओल में सेट कर दीजे फिर मिलेंगे आगला प्रोसेस में जो आगला प्रोसेस हम करने वाले हैं